प्रश्न तीन, निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण युग्म बनाइए, उनके हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। देखो इसका पहला भाग है, दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, उन्हें ज्ञात कीजिए। यहाँ दिया हुआ एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, मतलब एक संख्या बड़ी है और एक छोटी है। तो माना पहली संख्या ले लो चाहे बड़ी संख्या ले लो, माना बड़ी संख्या बराबर x और माना छोटी संख्या, छोटी संख्या बराबर y। अब देखो बड़ी संख्या में छोटी घटाएंगे तो अंतर मिल जाएगा हमें 26। तो देखो x माइनस वाई बराबर छब्बीस ये हमें दिया हुआ है, ये समीकरण नंबर एक आ गया। और दूसरा एक संख्या मतलब बड़ी संख्या छोटी संख्या की तीन गुनी है, तो प्रश्न के अनुसार, प्रश्न के अनुसार बड़ी संख्या अर्थात x बराबर तीन वाई है, ये समीकरण नंबर दो आ गई। अब देखो समीकरण नंबर दो में x का मान y के रूप में दिया गया हमें यहाँ पे। इस x के मान को अगर हम समीकरण एक में रख दें तो हमारे पास y का मान आ जाएगा। तो समीकरण दो से x का मान एक में रखने पर, एक में रखने पर तो x का मान हमने वहाँ रखा, देखो तीन वाई माइनस वाई बराबर छब्बीस, क्योंकि इस x जगह हमने तीन वाई रख दिया। अब इसको हल कर देते हैं, तीन वाई में से दो एक वाई गया तो दो वाई बचेगा बराबर छब्बीस, तो y बराबर तेरह आ गया। एक संख्या हमारे पास तेरह आ गई। और दूसरी संख्या कितनी निकाल सकते हैं समीकरण दो से, समीकरण दो से x बराबर तीन गुणा में तेरह, तो तेरह तिया उनतालीस, तो x बराबर उनतालीस। संख्याएं हमारे पास क्या आ गई, एक उनतालीस है और तेरह। तुम चाहो तो इनका अंतर निकाल सकते हो, उनतालीस में तेरह घटाओ तो छब्बीस मिलेगा हमें, जो पहला भाग था ये। प्रश्न तीन का दूसरा भाग, दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से अठारह डिग्री अधिक है, उन्हें ज्ञात कीजिए। हम मान लेते हैं, माना बड़ा कोण बराबर x और माना छोटा कोण बराबर y। देखो बड़ा कोण छोटे कोण से अठारह अधिक है, अर्थात x बराबर y प्लस अठारह, ये हमारे पास एक समीकरण आ गई। अब दिया है कि दोनों संपूरक कोण हैं, संपूरक कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे संपूरक कोणों का योग का योग बराबर 180 डिग्री होता है, क्योंकि संपूरक कोण 180 डिग्री के होते हैं। तो देखो x प्लस वाई बराबर 180 आ गया, इससे ये समीकरण नंबर दो आ गई। समीकरण एक में देखो x का मान y के रूप में दिया हुआ है, तो समीकरण एक से x का मान समीकरण दो में रखते हैं। समीकरण एक व दो से समीकरण एक से x का मान है y प्लस अठारह, तो ये हम समीकरण दो में रखते हैं, तो यहाँ आएगा y प्लस अट्ठारह प्लस ये वाला y बराबर एक सौ अस्सी। अब यहाँ देखो दो वाई आ गया बराबर अठारह को उधर ले जाके घटा देंगे हम, एक सौ अस्सी में से अठारह घटा देंगे, तो यहाँ y बराबर ये दो को नीचे ले आएंगे बटे में दो, यहाँ देखो दस में से आठ गया दो बचेगा, और यहाँ सात में से एक गया छः, तो एक सौ बासठ आ गया। अब इसे दो से भाग कर देते हैं, दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो, अर्थात जो छोटा कोण था वो आ गया इक्यासी डिग्री। अब निकालते हैं बड़ा कोण। देखो बड़ा कोण कितना था हमारा, ये रहा समीकरण एक में दिया हुआ है। समीकरण एक से x बराबर y प्लस अट्ठारह, y हमारा कितना था इक्यासी डिग्री, तो इक्यासी प्लस अट्ठारह, देखो एक और आठ नौ, आठ और एक नौ, तो x बराबर निन्यानवे डिग्री। तो एक है इक्यासी डिग्री और एक है निन्यानवे डिग्री, दो संपूरक कोण पूछे गए थे ना, एक निन्यानवे डिग्री एक अट्ठासी। प्रश्न तीन का तीसरा भाग, एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले और छः गेंद अड़तीस सौ रुपये में खरीदी। बाद में उसने तीन बल्ले और पाँच गेंद सत्रह सौ पचास रुपये में खरीदी। प्रत्येक बल्ले और गेंद का मूल्य ज्ञात कीजिए। हम मान लेते हैं, माना बल्ले का मूल्य बराबर एक्स रुपीस और माना गेंद का मूल्य, एक गेंद का मूल्य, एक गेंद का मूल्य बराबर वाई। ये एक बल्ले का मूल्य है और एक गेंद का मूल्य। अब देखो हमें दिया है कि सात बल्ले खरीदे और छः गेंदे, तो देखो सात बल्ले का मूल्य कितना होगा सात एक्स, और छः गेंदों का मूल्य छः वाई बराबर अड़तीस सौ रुपये। एक समीकरण आ गई है, समीकरण नंबर एक। और यहाँ तीन बल्ले और पाँच गेंद, मतलब तीन एक्स प्लस पाँच वाई बराबर सत्रह सौ पचास, ये समीकरण नंबर दो आ गई। तो देखो ये दोनों सामान्य समीकरण बन गई हैं। अब किसी एक समीकरण से हम x या y का मान निकाल के दो समीकरण रखेंगे हम। समीकरण एक से यहाँ से y का मान निकालते हैं तो ये आएगा अड़तीस सौ माइनस सात एक्स बटे में छः। ये समीकरण नंबर तीन है। अंत में आके यहीं पे मान रखते हैं हम तो हमें y मिलता है। अब समीकरण तीन से y का मान समीकरण दो में रखते हैं। समीकरण दो व तीन से, इन दोनों से अब y का मान अगर वहाँ रखते हैं हम तो देखो तीन एक्स प्लस पाँच गुणा y अड़तीस सौ माइनस सात एक्स बटे में छः y, y का मान ही रखा है हमने ये बराबर सत्रह सौ पचास। अब यह आ जाएगा हमारा, देखो यहाँ पे एक तो लघुत्तम लेना पड़ेगा क्योंकि ये छः है, छः लघुत्तम ले लिया हमने। यहाँ सत्रह सौ पचास, छः से गुणा किया तीन को, छः तीन अठारह एक्स आ गया प्लस इस पाँच को गुणा करेगा अड़तीस से, तो देखो जीरो जीरो पाँच अट्ठे चालीस, फिर जीरो आ गया, पाँच तीन पंद्रह और चार उन्नीस, माइनस पाँच सत्ते पैंतीस एक्स। अब इसको हल कर लेते हैं हम। देखो अठारह ये है और ये पैंतीस है, तो यहाँ बचेगा माइनस का सत्रह एक्स प्लस उन्नीस सौ उन्नीस हज़ार बराबर सत्रह सौ पचास गुणा में छः। इस उन्नीस हज़ार को दाहिनी तरफ ले जाते हैं, माइनस कर देते हैं, तो यहाँ बचेगा सत्रह एक्स बराबर, इसको पहले गुणा करते हैं छः से, जीरो छः पंजे तीस जीरो, छः सत्ते बयालीस और तीन पैंतालीस, छः कम छः और चार दस, ये आ गया माइनस उन्नीस हज़ार। अब देखो दस हज़ार पाँच सौ में से उन्नीस हज़ार घटाएंगे, अर्थात नौ हज़ार में से सीधे हमें पाँच सौ घटाना है तो आठ हज़ार पाँच सौ आएगा, तो आठ हज़ार पाँच सौ लेकिन माइनस का, ये आ गया सत्रह एक्स। दोनों तरफ माइनस माइनस कट जाएंगे, एक्स बराबर आठ सौ पचास बटे में सत्रह, तो देखो कितना आ जाएगा, सत्रह पच्चीस पचासी होता है यानी पचास आ जाएगा। तो x का मान पचास आ गया। x क्या था, देखो x हमने क्या निकाला था, x लिया था हमने एक बल्ले का मूल्य पचास, एक इतना सस्ता बल्ला तो हो नहीं सकता। तो यहाँ पे देखो हमने कुछ गलती की है, उन्नीस हज़ार यहाँ नौ हज़ार है, नौ हज़ार में से हमने पाँच सौ घटाया है तो ये आएगा आठ हज़ार पाँच सौ, आठ हज़ार पाँच सौ ऐसे आएगा। ये गलत कर दिया था हमने आठ हज़ार पाँच सौ, तभी यहाँ पे उत्तर गलत आया हमारा। ये ये पाँच सौ आना चाहिए, ये पाँच सौ, बल्ला थोड़ा महंगा होगा। अब बल्ले का दाम आ गया यहाँ पाँच सौ। अब निकालते हैं हम बॉल का दाम। देखो बॉल के लिए समीकरण तीन में आते हैं वापस हम, समीकरण तीन ये है, समीकरण तीन से, समीकरण तीन से y बराबर अड़तीस सौ माइनस सात गुणा में पाँच सौ बटे में छः। तो देखो ये आ गया अड़तीस सौ माइनस सात पचे पैंतीस आ जाएगा, पैंतीस सौ बटे छः। अड़तीस सौ में से पैंतीस सौ घटाएंगे तो तीन सौ आएगा, तीन सौ यहाँ तीन हज़ार लिख दिया मैंने बटे छः, तो तीन सौ बटे छः, छः से काट दो, छः पंजे तीस, तो ये आ गया पचास। मतलब एक गेंद का दाम पचास रुपये है और एक बल्ले का दाम पाँच सौ रुपये है। इसका छठा भाग, एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पाँच रुपये है और पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपये है। नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है? एक व्यक्ति को अगर पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा? तो देखो यहाँ दो तरह के भाड़े हैं, एक नियत भाड़ा है, दूसरा प्रति किलोमीटर भाड़ा है। तो हम दोनों को मान लेते हैं। माना नियत भाड़ा बराबर एक्स रुपए और माना प्रति किलोमीटर, प्रति किलोमीटर भाड़ा बराबर वाई रुपए। इसका अर्थ यह हुआ कि हमें एक्स रुपए तो देना ही देना है, चाहे हम एक किलोमीटर ही क्यों ना जाएं। और उसके बाद अगर एक किलोमीटर जाएंगे तो एक वाई देना पड़ेगा, अगर दो किलोमीटर जाएंगे दो वाई देना पड़ेगा, तीन किलोमीटर तीन वाई देना पड़ेगा। इस तरह से ये जो प्रति किलोमीटर भाड़ा है ये बढ़ता रहेगा, लेकिन नियत भाड़ा हमारा फिक्स रहेगा। देखो पहले केस में क्या दिया है, दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पाँच रुपये है। तो देखो दस किलोमीटर के लिए मतलब नियत भाड़ा तो वही रहेगा, लेकिन दस किलोमीटर के लिए दस वाई हो जाएगा भाड़ा, ये बराबर एक सौ पाँच। ये समीकरण एक आ गया। और दूसरा देखो यहाँ पे पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपये है। देखो नियत भाड़ा अभी भी नियत रहेगा और पंद्रह किलो किलोमीटर के लिए पंद्रह वाई हो जाएगा बराबर एक सौ पचपन। ये दूसरी समीकरण आ गई। समीकरण एक से, यानी इस वाले समीकरण से हम x का मान निकाल सकते हैं आराम से। समीकरण एक से x बराबर एक सौ पाँच माइनस दस वाई। देखो ये समीकरण नंबर तीन आ गई। अब इस x के मान को समीकरण दो में रख देते हैं। समीकरण एक, एक नहीं दो, दो व तीन से देखो x का मान हम यहाँ रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास एक सौ पाँच माइनस दस वाई प्लस पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन। ये नहीं, अब देखो इस समीकरण में सिर्फ एक ही चर है y, यहाँ पे माइनस का दस वाई, यहाँ पंद्रह वाई है तो बचेगा पाँच वाई। यहाँ एक सौ पचपन है, एक सौ पचपन और ये एक सौ पाँच को दाहिनी तरफ अगर ले जाते हैं हम तो ये जाएगा माइनस एक सौ पाँच। तो इस तरह पाँच वाई बराबर पचास आ जाएगा और वाई बराबर दस। पचास को दस से पाँच से भाग करके। अब देखो वाई का मान आ गया, मतलब प्रति किलोमीटर जो भाड़ा है वो दस रुपये प्रति चल रहा है, दस रुपये प्रति किलोमीटर। हमें निकालना नियत भाड़ा। नियत भाड़ा कहाँ से निकालेंगे हम? समीकरण नंबर तीन से। तो देखो समीकरण तीन से, समीकरण तीन से x बराबर एक सौ पाँच माइनस दस गुणा वाई, दस गुणा दस, तो एक सौ पाँच माइनस सौ अर्थात पाँच। तो पाँच रुपये नियत भाड़ा है और दस रुपये प्रति किलोमीटर भाड़ा है। अब प्रश्न में पूछा गया गया अंत में, देखो पहले तो ये पूछा गया था नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर भाड़ा, तो दोनों आ गए ना। नियत भाड़ा हमारा कितना है? पाँच रुपये और ये प्रति किलोमीटर भाड़ा दस रुपये। एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना पड़ेगा? तो देखो पच्चीस किलोमीटर के लिए भाड़ा x plus पच्चीस वाई, x हमारा पाँच है, पच्चीस गुणा में दस, इतने रुपए देने पड़ेंगे उसको। तो ये आ जाएगा हमारे पास रुपये पाँच प्लस दो सौ पचास अर्थात दो सौ पचपन रुपये। तो उसे कुल दो सौ पचपन रुपये देने पड़ेंगे पच्चीस किलोमीटर के लिए। प्रश्न तीन का पांचवा भाग, यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बटे ग्यारह हो जाती है, और यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वो पाँच बटे छः हो जाती है। वह भिन्न ज्ञात कीजिए। भिन्न में एक अंश होता है, एक हर होता है, तो हम डायरेक्ट भिन्न को मान लेते हैं, माना भिन्न बराबर x बटे वाई, या मान सकते हैं माना अंश बराबर x और हर बराबर y, ऐसे भी मान सकते हैं। हमने भिन्न को मान लिया x बटे वाई। अब देखो यदि अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो देखो अगर दोनों में दो जोड़ा जाएगा, अंश में भी दो जोड़ें और हर में भी दो जोड़ दें तो भिन्न हो जाएगी नौ बटे ग्यारह। इससे हम एक समीकरण निकाल सकते हैं सरल करके। ग्यारह से x प्लस दो को गुणा किया और नौ से y प्लस दो को, तो ये हो जाएगा ग्यारह एक्स प्लस बाईस बराबर नौ वाई प्लस अट्ठारह।
तो यहाँ से हम किसी x या y की वैल्यू निकाल सकते हैं। ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई बराबर अट्ठारह माइनस बाईस, तो यह आ जाएगा ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई बराबर माइनस चार। अब यहाँ से अगर हम x का मान निकालते हैं तो यह आ जाएगा ग्यारह एक्स बराबर नौ वाई माइनस चार और x बराबर नौ वाई माइनस चार बटे में ग्यारह। ये समीकरण नंबर तीन आ गई। देखो हमारे पास समीकरण नंबर दो क्या है, x और y में जो मान है, समीकरण नंबर एक है, इसको रखते हैं हम समीकरण नंबर दो, तीन के बजाय दो रख लेते हैं। अब देखो दूसरी कंडीशन क्या है इसकी। दूसरी कंडीशन है यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए। देखो अंश क्या है हमारा x, तो उसमें तीन जोड़ दिया, हर है y, उसमें तीन जोड़ दिया, तो भिन्न पाँच बटे छः हो जाती है। अब ये भिन्न पाँच बटे छः हो गई। फिर से इसको ऐसे गुणा करते हैं, क्रॉस गुणा करते हैं, छः एक्स प्लस छः तिया अट्ठारह बराबर पाँच वाई प्लस पाँच तिया पंद्रह। यहाँ पे रखेंगे हम x का मान, अब छः गुणा में x, x का मान क्या है नौ वाई माइनस चार बटे ग्यारह, और इस y को इस y को इधर ले आएंगे तो माइनस का पाँच वाई हो जाएगा बराबर, यहाँ बचेगा पंद्रह और इस अठारह को यहाँ लाएंगे माइनस का अठारह। अब देखो इसमें समीकरण में सिर्फ y बचेगा हमारे पास, इसका हम लघुत्तम ले लेते हैं, लघुत्तम आ गया ग्यारह, उधर बचेगा पंद्रह माइनस अठारह माइनस का तीन, और यहाँ देखो क्या बचेगा, छः को y से गुणा किया, नौ से गुणा किया तो आ गया चौवन वाई माइनस छः चौक चौबीस माइनस ग्यारह पचे पचपन वाई। तो ये हमारी सरलतम समीकरण आ गई इसकी। इस ग्यारह से तीन को गुणा कर देंगे हम तो ये तैंतीस हो जाएगा, और यहाँ बचेगा चौवन और ये पचपन, तो माइनस का एक वाई बचेगा, माइनस का चौबीस बराबर माइनस का तैंतीस। इस चौबीस को यहाँ लाते हैं हम, माइनस वाई बराबर माइनस तैंतीस प्लस चौबीस। देखो तैंतीस में से चौबीस घटाना है हमें, तो आएगा माइनस वाई बराबर माइनस का तेरह में से चार गया नौ बचेगा, तो नौ ही बच गया, ये ये दोनों कट जाएंगे। इस तरह y का मान आ गया नौ, हमें हर मिल गया नौ। अब हम निकालते हैं अंश, कहाँ से, समीकरण नंबर दो से। समीकरण दो से x बराबर नौ वाई, देखो y हमने कितना निकाला था नौ, तो नौ गुणा में नौ माइनस चार बटे ग्यारह, नौ में इक्यासी हो गया माइनस चार बटे में ग्यारह, इक्यासी में से चार गया बचेगा सतहत्तर बटे ग्यारह। तो इस तरह से हमारा जो x आएगा वो सात आ गया। देखो x सात है और y नौ है, तो इस तरह भिन्न क्या होगी हमारे पास, भिन्न बराबर x बटे वाई मतलब सात बटे नौ, और यही हमें ज्ञात करना था। प्रश्न तीन का आखिरी भाग, भाग नंबर छः, ये प्रश्नावली 3.2 का आखिरी प्रश्न है। पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुना हो जाएगी और पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुना थी, उनकी वर्तमान आयु क्या है? हम यहाँ दोनों की वर्तमान आयु मान लेते हैं। माना जैकब की वर्तमान आयु बराबर एक्स वर्ष और पुत्र की पुत्र की वर्तमान आयु वाई वर्ष। अब देखो यहाँ दिया है पाँच वर्ष बाद, तो हम वही देंगे पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद दोनों की आयु निकालते हैं। जैकब की आयु, अगर किसी की आयु आज x है तो पाँच वर्ष बाद कितनी होगी, x plus पाँच, और पुत्र की आयु, पुत्र की आयु हो जाएगी y plus पाँच। अब उस स्थिति में क्या होगा, उसके जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की तीन गुना हो जाएगी, मतलब तीस की जैकब की आयु यानी x plus पाँच, x plus पाँच बराबर ये तीन गुना होगी पुत्र की आयु की। तो देखो पहली कंडीशन हमें ये दी हुई है, यहाँ से x या y का मान निकाल लेते हैं हम, तो ज़्यादा आसान है x का मान निकालना यहाँ पे। तो x बराबर देखो तीन से y गुणा किया, तीन y आ गया प्लस पंद्रह, और इस पाँच को उधर ले जाएंगे तो माइनस पाँच, अर्थात x बराबर तीन वाई प्लस दस। ये एक समीकरण आ गई, समीकरण नंबर एक। अब इस x के मान को हम देखो ये x का मान आ गया ना, इस x के मान को हम अगली समीकरण में रख देंगे। अगला क्या है, पाँच वर्ष पूर्व, देखो पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पहले, पाँच वर्ष पहले जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुना थी। देखो दोनों के निकालते हैं आयु पहले, जैकब की आयु x माइनस पाँच होगी और पुत्र की आयु y minus पाँच। तो पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु मतलब x minus पाँच, ये सात गुना होगी पुत्र की आयु की। इसको फिर हल करते हैं और हल करते समय x का मान ये रख देंगे हम, तो x minus पाँच, माइनस पाँच को हम दाहिनी तरफ ले जाते हैं ताकि प्लस पाँच हो जाए, सात वाई माइनस सात पचे पैंतीस और प्लस पाँच। अब देखो x का मान कितना है, तीन वाई प्लस दस, तीन वाई प्लस दस रख दिया इसको, ये सात वाई माइनस तीस, ये तीन वाई है ये सात वाई है, तो देखो तीन वाई माइनस सात वाई एक तरफ ले लिया, ये माइनस तीस है और ये माइनस दस आ गया, तो यहाँ बचेगा माइनस का चार वाई और यहाँ आ जाएगा माइनस चालीस, अर्थात y बराबर दस।
तो इस तरह देखो y आ गया, मतलब पुत्र की आयु, अब पुत्र की वर्तमान आयु दस वर्ष है। अब हम निकालते हैं जैकब की आयु। समीकरण नंबर एक से x बराबर तीन गुणा में दस प्लस दस, तो ये आ गया तीस प्लस दस अर्थात चालीस। तो जैकब की अभी वर्तमान आयु कितनी है? चालीस वर्ष, और पुत्र की वर्तमान आयु दस वर्ष है।